वंदे मातरम, जय हिंद। और इंटरव्यू की इस श्रृंखला में एक और सेलेक्टेड कैंडिडेट आपके सामने है जो नज़दीक से नहीं आया, बहुत दूर से है, राजस्थान के दौसा डिस्ट्रिक्ट से है। सुबह चार बजे बच्चा निकला था और <clears throat> कहने के बाद ये इंटरव्यू देने यहाँ पर आया है। नाम है इनका Akhilesh Kumar माटा और इनका सिलेक्शन हुआ A S O C S S पर। क्या रैंक आई बच्चे?
सर एक हज़ार चौहत्तर रैंक है।
एक हज़ार चौहत्तर रैंक आई थी। और ये अपने बारे में बताएंगे कैसे उन्होंने तैयारी करी, कौन सा अटेम्प्ट था, थोड़ा बताओ अपने बारे में।
सर ये मेरा सेकंड अटेम्प्ट था और मैंने careerwill इंस्टीट्यूशन पे से ही तैयारी की थी।
हम्म।
बैच खरीदा था बाकायदा। आपका सर एक फ्रेंड के थ्रू बैच लिया था। एक फ्रेंड था उसके पास बैच था और मेरे को कुछ ऐसे टॉपिक थे मेंस से पहले 2022 मेंस से पहले कि जिनमें दिक्कतें आती है, जैसे एनालॉजी वगैरह तो फिर भी प्रैक्टिस से बन जाती है, लेकिन कुछ चीज़ें जैसे सेटिंग अरेंजमेंट और कई टॉपिक होते हैं जिनको पढ़ने के लिए टी डाइस वगैरह जिस टीचर की ज़रूरत होती है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हाँ, डाइस वगैरह के। हम्म हम्म हम्म।
तो मैं कहा सजेस्ट, एक फ्रेंड ने सजेस्ट किया कि प्री में सर मेरे स्कोर अच्छा आ गया था, मतलब सिटिंग अरेंजमेंट वगैरह तो आते नहीं ना उसमें।
तो प्री में रीजनिंग नहीं पढ़ी थी? तो मेंस में तुम्हें जरूरत, मेंस में जरूरत पड़ी तुम्हें महसूस हुई। हम्म।
मेंस में सर ज़रूरत लगी क्योंकि पहली बार मेंस लगा था, पैटर्न चेंज हुआ था, तो इनइक्वलिटी वगैरह कई टॉपिक, कई टॉपिक क्लोक वगैरह ये सब प्री में नहीं आते थे सर पहले, तो इनको करने के लिए मैं कहा कहीं ना कहीं से तो करने चाहिए।
हम्म। हाँ, इनइक्वालिटी के। हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
तो एक फ्रेंड ने आपका नाम सजेस्ट किया arun sir, तो मैं सर आपका उस फ्रेंड से ही बैच लेके और सारी क्लासेस।
तो मेंस में तीस क्वेश्चन में से कितने करके आए?
मेंस में सर इस वाले मेंस में मैं तीस में से तीस करके आया था रीजनिंग में।
तीस में से तीस, तो सही मिलने के चांसेस थे सबके?
सही थे सर, बट मेरे साथ एक ट्रेजिडी हुई थी सर एग्जाम में।
क्या?
सर मेरे क्या है ना, मेरे सर अब तक के पिछले पांच एग्जाम में मैं सी एच एस मेंस भी दिया था, उसमें नब्बे बट्टे नब्बे थे रीजनिंग में, और इससे पहले सी सी जी एल प्री में पचास बट्टे पचास थे।
हम्म। हम्म।
इससे पहले लगभग पाँच छः एग्जाम में बट्टे बाई बट्टे थे रीजनिंग में।
हम्म।
लेकिन सर ये वाले एग्जाम दे रहा था ना मैं, तो सर मेरा कंप्यूटर था वो बंद हो गया।
हम्म।
मैं बहुत ज़्यादा पैनिक कर गया था सर एग्जाम में।
हम्म।
मतलब मेरी सर ऐसा हो जाता है कि आप पूरे साल की मेहनत खराब हो जाती है।
हम्म। अब पूरे साल की मेहनत खराब होती दिखती है।
तो वो इन्विजिलेटर ने भी थोड़ा शांत करवाया तब कि भाई पानी वानी पी ले, कुछ नहीं होगा वगैरह वगैरह।
हम्म।
लेकिन सर वो पैनिक था ना, तो वो जैसे ही कंप्यूटर ऑन हुआ तो तीन क्वेश्चन रीजनिंग के खुले थे, वो तीनों के तीनों गलत हुए थे सर।
हम्म। तीनों गलत हो गए।
इस वाले में सर उनका दुख भी रहा था। ये आंसर के बाद में सर इजी क्वेश्चन थे बहुत ही,
अच्छा, तीन जो गलत हो गए उससे रैंक पे भी काफी पीछे हो जाता है।
काफ़ी पीछे हो गए सर वो। अब भी ऐसा रहता है कि यार वो तीन क्वेश्चन सही कर सकता था। मैंने बाद में खुद ने भी आंसर के देखने के बाद सर कि तो क्वेश्चन वो मुँह जबानी कर दिए सर, लेकिन वहाँ पे नहीं हुए तो, तो वो दुख है सर अब भी है कि रीजनिंग के तीन।
हम्म। वहां पे नहीं हो पाए। लेकिन वो कहते हैं जो होता है अच्छे के लिए होता है। अब तुमने लक्ष्य है आगे कुछ जाने का, यूपीएससी का, तो हो सकता है कि ये जो तीन का नुकसान क्वेश्चन का यहाँ नुकसान हो, वहाँ किसी ना किसी रूप में फायदा मिले।
हाँ सर आगे थोड़ा यूपीएससी के प्रिपरेशन करने। हाँ सर।
भगवान किसी चीज़ का रखता नहीं है, वो दे देता है, आगे उसका ज़रूर मिलेगा।
हाँ सर।
तो ये बच्चे हैं जो खुद कह रहा है कि मेरे आउट ऑफ आउट हमेशा मार्क्स आए, तो ये पॉसिबल है रीजनिंग में। कई कहते हैं सर बच्चे रीजनिंग में आउट ऑफ आउट मैथ्स में आ सकते हैं, रीजनिंग में आ सकते हैं, बिल्कुल आ सकते हैं।
सर मैं मैथ्स का कॉन्फिडेंस से नहीं कह सकता, लेकिन रीजनिंग क्या है ना, मेरे से क्या फ्रेंड्स भी बोलते थे रीजनिंग पढ़ ले, थोड़ा मैथ्स पढ़ ले।
हाँ। हम्म।
मेरे सर मैं marks C H S L pre में भी, C H S L mains में भी वन सेवेंटी वन थे, मैथ्स में ही कटे थे उसमें भी, लेकिन रीजनिंग में बट्टे थे, बट्टे बाई बट्टे।
हम्म। हम्म।
सी जी एल प्री में, उसके बाद में C H S L mains, C H S L pre phase eleven के सारे एग्जाम उनमें रीजनिंग में बट्टे बाई बट्टे मार्क्स आते थे सर।
हम्म। तो Careerwill का कैसे पता चला?
सर Careerwill का एक फ्रेंड के थ्रू पता चला जो सेलेक्टेड हो चुका था दो हज़ार कहीं सर उससे पहले समय वमय तो इतना था नहीं, वो दोस्त ऐसे अच्छे थे सर, तो उन्होंने ऐसा बेस्ट सजेस्ट किया था कि, और Careerwill की फैकल्टी सर सारी अच्छी है, मतलब SSC के फील्ड में Careerwill पे सारे टीचर अच्छे मिल सकते हैं, और कोई ऐसा प्लेटफॉर्म नहीं है कहीं पे इंग्लिश का टीचर ख़राब है तो कहीं पे रीजनिंग का, कहीं पे मैथ का, लेकिन यहाँ पे सर आपको पूरे फैकल्टी अच्छे से मिल जाएगी।
उससे पहले भी कहीं समय गवाया होगा। हम्म। हम्म।
अगर किसी में तो
अच्छा, कोर्स फीस स्ट्रक्चर के बारे में क्या कहोगे? हमारा ठीक है, वाजिब है।
अरे सर काफ़ी कम है इतना तो सर, ये तो ऐसा है कि
<laughs> तो हमारा हमारा मेन लक्ष्य यही होता है कि थोड़ी फीस में आपको अच्छी शिक्षा दे, और हमें बड़ा गर्व होता है कि ऐसे जो बच्चे जो इतनी दूर भी रहते हैं ना, सिलेक्शन के बाद भी देखो ये होता है कि अपने गुरु को याद करना कि सिलेक्शन के बाद भी उन टीचर से मिलने हैं जिनको बाई चांस इन्होंने कैमरे में ही देखा था। एक तो होता है बाई फेस पढ़े हो, एक होता है सिर्फ कैमरे में ही देखा है, जब ठीक है सिलेक्शन हो गया, लेकिन यही होता है कि डाउन टू अर्थ रहना, झुक कर रहना, और आदमी जो इंसान झुकता है वो जरूर आगे बढ़ता है। तो लगातार हमारे बीच ऐसे बच्चे आ रहे हैं, मतलब तैयारी कैसे की भाई इसमें, मतलब को बहुत ज़्यादा तुमने समय लगाया, दस बारह घंटे पढ़े या कुछ ऐसी कोई स्ट्रेटेजी क्या रहा?
सर दस बारह घंटे तो नहीं, लेकिन हाँ छः सात घंटे मतलब बिना प्रेशर के आराम से धीरे धीरे करते ना। अगर ग्रेजुएशन में स्टूडेंट तो आराम से पाँच छः घंटे, पाँच घंटे भी देगा तो आराम से हो जाएगा। और यदि ग्रेजुएशन हो चुकी तो सात आठ घंटे, आठ नौ घंटे रेगुलर, क्योंकि ग्रेजुएशन के बाद में पूरा दिन रहता है अपने पास, तो आप आ, आ सात आठ घंटे आराम से, अगर पूरा दिन है और सात आठ घंटे नहीं निकल रहे तो आप अपनी कमी है कोई, तो आराम से सात आठ घंटे ग्रेजुएशन के बाद में निकाल ले तो
हम्म। मतलब सेकंड ईयर और फाइनल ईयर में प्रिपरेशन शुरू कर दो तो प्रेशर नहीं आएगा।
तो फिर बिल्कुल ही प्रेशर नहीं आता सर उसमें।
हम्म।
तो फिर ऐसा है कि आराम से पाँच पाँच घंटे भी पढ़ रहे हो ना तो आप ग्रेजुएशन के साथ साथ, तो आपका मतलब पहले अटेम्प्ट में ही हो सकता है ग्रेजुएशन।
पिताजी क्या करते हैं?
सर हमारी गांव में छोटी सी दुकान है सर एक।
दुकान, दुकान पे भी हेल्प करते होगे, उसके बाद भी फिर टाइम निकालना।
हाँ दुकान पे भी बैठना होता है सर। हम्म, दुकान पे भी बैठना होता था, पापा बांदी भी जाते थे सामान लेने तो दुकान पे बैठते थे।
हम्म।
दुकान पे बैठे बैठे भी थोड़ा बहुत कभी पढ़ लिए तो।
तो पापा क्या रिएक्शन था जब सिलेक्शन हुआ है?
सर पापा बहुत खुश हैं, पापा घर वाले सारे गांव वाले काफ़ी खुश हैं सर।
गांव से और भी सिलेक्शन हुआ है
गांव से सर अब से 2018 में ही हुआ था एक सिलेक्शन cgl में, aso in C उसमें एमओडी में।
दो हज़ार अठारह में, हम्म, एमओडी में। तो अब उसके बाद तुम्हारा हुआ है।
उसके बाद सर मेरा
तो एक बच्चा भी अगर गांव में सेलेक्ट होता है ना, तो उससे क्या है कि दूसरे युवाओं को भी motivation मिलता है कि अगर हमारे गांव का बच्चा उस लेवल तक पहुंच गया तो हम भी मेहनत करें। तो ये आप सिलेक्शन खुद के लिए नहीं ले रहे, मैं कह रहा हूँ पूरा गांव आपको और आसपास के लोग भी फॉलो करते हैं। एग्जाम्पल दिए जाते हैं कि उस बच्चे को देखो उसने भी मेहनत की और वो आगे निकल गया। तो यूं ना सोचे कि हम बहुत छोटे से गांव से हैं या सरकारी स्कूल में पढ़े हैं। स्कूलिंग कैसे स्कूल में हो गई?
सर स्कूलिंग गांव के छोटे स्कूल में ही थी सर, ज़्यादा बड़ा स्कूल नहीं था। फिर टेंथ तक तो पूरा वहीं पे पढ़े, फिर टेंथ के बाद में ट्वेल्थ में हम हमारे शहर बांदगी कस्बे में गए थे, वो भी सात आठ किलोमीटर था, तो वहाँ पे की और ग्रेजुएशन भी वहीं पे की है सर।
हम्म। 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 ग्रेजुएशन में क्या स्ट्रीम थी?
बीएससी पीसीएम थी सर।
बीएससी। बीएससी। तो साइंस का बैकग्राउंड वैसे ही मजबूत था,
साइंस बैकग्राउंड है, तो वो मैथ्स भी इसी वजह से अच्छी थी सर। मैथ्स
मैथ्स भी उसी वजह से अच्छी थी, तो रीजनिंग पे भी वैसे ही पकड़ हो जाती है अगर उसमें हो।
रीजनिंग में भी सर मैथ्स की वजह से एनालॉजी वगैरह इसी वजह से बन जाती थी। 2020 की एनालॉजी सर सबसे टफेस्ट एनालॉजी थी अब तक।
हाँ, उसमें साइंस से रिलेटेड क्वेश्चन थे।
हाँ एनालॉजी वो नंबर वाली भी एनालॉजी 2020 में काफ़ी अच्छी आई थी।
हाँ।
उसके बाद में सर आपके बैचेस भी देखे दो चार पाँच क्लास सर नहीं बनते थे क्वेश्चन उसमें काउंट वो कोडिंग डिकोडिंग के क्वेश्चन बहुत टफ थे सर 2020 वाले।
हम्म। हम्म। हम्म।
2020 CGL था, उसके क्वेश्चन कोडिंग डिकोडिंग तो आपकी क्लास देखी, फिर वहाँ से थोड़ा बहुत प्रैक्टिस किया, फिर बनने लगे क्वेश्चन।
हम्म।
प्रैक्टिस के बाद में सर आप एक्स्ट्रा टाइप और हो जाते हैं सर काफ़ी, ऐसा कि कोई भी टाइप बने आराम से निकल जाएगा।
नहीं, टाइप तो हम कोई छोड़ते ही नहीं। हम्म।
अगर आपने क्लासेस देखी हैं तो आपका आराम से रीजनिंग में ऐसे दिक्कत नहीं आनी कि आपको कहीं और से कुछ करने की ज़रूरत पड़े।
तो बच्चों को शॉर्ट में क्या बताओगे कि कितना घंटा पढ़ें या किसी के पैटर्न को फॉलो करें या खुद को पे ध्यान दें, कैसे जो खुद?
अगर आप टीचर से पढ़ रहे हो तो आपको उन्हीं पे ध्यान देना है कि वो जो बता रहे हैं वो सफिशिएंट है। अगर खुद से दिमाग लगाओगे तो फंसोगे सर।
तो यूट्यूब वगैरह पे भी देखा था पहले कहीं?
आपको? हाँ।
नहीं, क्लासेस किसी और से कोशिश की हो ट्राई करने की?
यूट्यूब पे सर नहीं सर, यूट्यूब पे इतना नहीं देखा सर।
हम्म।
यूट्यूब पे सर गगन सर को देख, वो राकेश सर को देखा था और गगन सर को देखा था। फिर उसके बाद में careerwill का पता चल गया।
हम्म।
careerwill के फिर careerwill के टीचर से ही पढ़े सर फिर थोड़ा जीएस के अलावा सारे से careerwill सर।
हम्म। तो उससे आपको कितना कितना फ़र्क महसूस हुआ?
सर सिलेक्शन में careerwill का ही सबसे बड़ा हाथ है सर इस टाइम मेरे तो सर।
हम्म। चलो भाई, हमारी बहुत बहुत शुभकामनाएं और ये इस बच्चे ये आगे बढ़े। इनका लक्ष्य है कि यूपीएससी इनको क्रैक करना है और हमारा आशीर्वाद इनके साथ है और हम चाहते हैं कि यूपीएससी सेलेक्ट होने के बाद ये दोबारा आए और ये फिर बताएं कि सर हमने यूपीएससी क्लियर किया, उससे हमें और गर्व भी महसूस होगा। तो careerwill पर ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जिनकी सफलताओं की कहानी छोटी-छोटी गाँव कस्बों से, शहरों से वो जुड़े हुए हैं और जो उन्हीं कठिन परिस्थितियों से निकलकर सामने आते हैं। तो आप भी मेहनत करते रहिए, उन्हीं से आपको motivation मिलता रहेगा।